गुद मॉर्निंग स्टूडेंट्स आशा करता हूं कि आप लोग सुष्टे हम सुरच्छित होंगे। पिछली कच्छाओं में हम लोग सिच्छा करत पड़े फिर दर्शन करत पड़े। फिर सिच्छा दर्शन के संबंधों को जानने के लिए हम लोगों ने नया टॉपिक सुरू किया था कि किस तरह से सिच्छा और दर्शन एक दूसरे पर आश्रित हैं। आसा करता हूं कि पिछली कच्छाओं में आप लोगों ने जो कुछ भी पड़ा वो आप लोगों को आसानी से समझ में आया होगा। फिर भी अगर किसी इच्छात्र को कोई दिक्कत है तो वो मुझे से संपर्क कर सकता है। उसी जो पिछला टॉपिक हम लोगों ने पिछली कच्छा में शुरू किया था सिच्छा और दर्शन का संबंद। उसी को आगे बढ़ाते हुए और उस पर और प्रकाश डालने के लिए आज हम उसी के आगे शुरू करते हैं फिर से। तो चलिए शुरू करते हैं। इसको हम और ठोड़ा बढ़ाएंगे आशयकरता हूं कि आपसे आपका और ठोड़ा सा कांसेप्ट क्लिएर होगा ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं फिलास्पि आनन ईजूकेशन यानि दर्शन का सिच्छा पर प्रभाव तो इसको जो हम लोगों ने शुरू किया था कि सिच्छा और दर्शन एक ही सिक्के के दो पहलू है तो उसी जो जेयस रास का कथन है उसी कथन को इसपस्ट करने के लिए आज हम सुरू करेंगे कि इस तरह से दर्शन का सिच्छा पर प्रभाव है तो इसके अंतरगत जो पहला प्रभाव हमें देखते हैं वो है फिलास्पी एंड कांसेप्ट आफ एजूकेशन यानि दर्शन और सिच्छा का संप्रत्ते है तो अगर आप यह देखोगे तो दर्शन और सिच्छा के संप्रत्ते पर सीधा सीधा सा प्रभाव पढ़ता है तो इसका अर्थ अलग हो जा रहा था तो उसी तरह से अलग अलग दासनी विचारदाराओं के हिसाब से सिच्छा का अर्थ भी अलग अलग हो जाता है जैसा समाज होता है जैसा कि हम लोगों ने कई बारे बारे में चर्चा की कि प्रमुक्ताया आदर्सवाद, प्रकितिवाद, प्रयोजनवाद, यतार्तवाद, मानवतावाद, अस्तेतवाद ये बिचारधारा हैं और कहीं न कहीं लगबग सारे समाज इनीम ऐसे किसी एक बिचारधारा के पोसक होते हैं, मानने वाले होते हैं तो जिस समाज में जैसा दर्शन होता है उसके अनुसार वहां के सिच्छा का संप्रत्य या कांसेप्ट बदल जाता है अब इसको आसानी से समझने के लिए देखते हैं सबसे पहले जैसे आदर्सवाद तो आदर्सवाद सिच्छा को एक आध्यात्मिक क्रिया मनता है मतलब आप यह देखो कि जैसा कि आपको पता होना चाहिए कि आदर्सवाद भी दो केटेग्री में बटा है पास्चात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्य तो अगर देखा जाए तो आदर्सवादी समाज में सिच्छा कर्थक क्या हो जाता है आध्यात्मिक रिया यानि सिच्छ व्य है जो बालक की आध्यात्मिक उन्नति करें इसके बाद जैसे हम दूसरी विचारधारा देखते हैं प्रकतिवाद तो प्रकतिवाद क्या मानती है यह विचारधारा इसी है कि यह मानती है कि इस स्रिष्टी का संचालन प्रकतिद्वारा होता है प्रकति ने ही इस स्रिष्टी को बनाया है और प्रकति इस स्रिष्टी का संचालन करती है तो उन्होंने कहा कि जो सिच्छ भी है वो भी एक प्रा प्रतनाओं को देख कर वो सीखेगा जैसे अगर आपको याद हो आप लोगों ने विलियम वर्ट्सवर्थ की एजुकेशन आप नेचर यह पोएम आपने पढ़ी रही होगी साइद इंटर में पहले थी यह पोएम अब मुझे पता नहीं है लेकिन पढ़ी होगी कि माद्यम से यह दिखाया है कि एजुकेशन इस वो नेचर इस दे बेस्ट टीचर यानि प्रकति सर्वोत्म सिच्छी का है यह सिखाने के लिए उसमें आपने पढ़ा होगा तो उसका जो भावारत है कि जो लूसी है वो हिरनी से चलना सीखेगी जरनों से सुनना सीखेगी यह सारा सब कुछ आपने उसमें आपने पढ़ा है तो उसका भावारत यही है कि मतलब प्रकति अपने आप बालक को सिच्छित कर देगी प्रकति में बालक क्रियाएं करेगा और उनक्रियाओं से सीखेगा और अगर हम इसको रूसों के नजरिये से देगे तो रूसों ने गतल्स इसको एक कतम और आगे बढ़के गाह है कि उसने कहा है कि बालक एकदम प्योर पैदा होता है और उसमें समस्त बुराइया समाज में आकर होती है समाज यानि बालक को दूसित कर देता है यह रूसों का कहना है तो अगर आप यह देखो तो इन्होंने प्रकतिवादि के दो अर्थ चिपे होते हैं एक प्रकती यानि जो हमारी सराउंडिंग से यानि जो हमारा हमारा जो यह नेचर है पूरा इन्वायर्मेंट है यह इस प्रकत की बात हो रही है यानि इसमें हम क्रियाएं करें और क्रियाओं के माद्यम से हम बहुत कुछ सीखते हैं और वैसे भ तो प्रकति वादी दर्शने यह मानता है कि अच्छी सिच्छवबा है जो बारत किसाने निद्ध में खुद करियाए करके सीखे Kundi यह प्रहक्टिक प्रहु क्यून आवस्दा कुलियाय करेगए करेगा यisesti जिस आवस्था कर बच्चा होगा जैसे आप होता है छमता है रूचिया अलग-अलग होती है तो बालक जिस अवस्था में जैसे जैसे जाता जाता है वैसे वैसे उसका विकास होता जाता है तो प्रकतिवादियों मानना कि यह जो सिछ्छकी प्रक्रिया है यह दरसल एक प्राक्ति प्रूर्स फुली बालक पर नहीं लादना चाहिए तो अगर आप यह देखो तो उन्होंने प्रक्रिवादियों ने मानना कि बालक को केवल क्रियाए करने देना चाहिए बागी सब कुछ nature उसे सिखा देगी अच्छी चीजें भी सिखा देगी और बुरी चीजों से दूर रहना भी सिखा देगी जैसे प्राक्तिक परिणामोद्वारा नुसासन की भी बात जैसे प्रकतिवादियों ने की है कि अगर बालक कोई गलती करेगा तो प्रकति उसे दंडित करेगी और उसे सही रास्ते पर ले आएगी तो आगर हम ये देगें तो प्रकतिवादी दर्सने मानता है कि सिख्छा एक प्राक्तिक क्रिया है इसको मतलब फोर्सफुली उपर से नहीं लादना चाहिए बलकि नेचुरिली ये होना चाहिए फिर इसके बाद और ये भी मानते हैं प्रकतिवादी की मतलब अगर हम बालक के इस विकास करब को बदलने का प्रयास करेंगे तो हम वही करेंगे कि हम कच्चे फल तोड़ेंगे और उन फलों में ना तो स्वाद होगा और ना सुगंद होगी ठीक है फिर इसके बाद हम प्रियोजन वाद की बात करें प्रियोजन वाद समाज वादी दरसन है एक तरह से तो प्रियोजन वाद की अगर हम बात करें तो प्रियोजन वाद क्या कहता है प्रियोजन वाद कहता है कि समाज में या सरिष्ट में कुछ भी पर्मानेट नहीं है सब कुछ परिवर्तन सील है तो हमारे आदर्स, मूले परमपरा, रीत, रिवाज ये सारा सब कुछ बदलता रहता है बदलती परिस्थितियों के अनुसार और उन्होंने कहा कि सत्य भी एक नहीं है बलकि अनेक हैं और सत्य की जो प्रकती है वो इस्थाय तो नहीं है उस सत्य में यानि सत्य समय काल परिस्थित के अनुसार बदलता रहता है और उन्होंने कहा सत्य एक नहीं है बलकि अनेक है जैसे अगर आप देखेंगे आदर्स वादी दर्सन क्या कहता है कि सत्य एक है यानि इस्वर ही सत्य है और सब कुछ इस्वर से निर्मित है और इस्वर में ही बिलिन हो जाना है तो सब ultimate truth जो है वो इस्वर है लेकिन ये कहते हैं कि नहीं सत्य एक तो एक नहीं है और ये समयकाल परिस्तित के अनुसार बदलता रहता है जैसे पिछली कच्छाओं में हम लोगों ने पढ़ाता है कि जैसे कोई बच्छा है और वो बहुत इमानदार है वो हमेशा सत्य बोलता है और बहुत इमानदाईस जीवन जीता है लेकिन सोची अगर उसकी मा बीमार हो और उसके घर में पैसे नहों तो हो सकता है कि वो चोरी कर ले या किसी से जूंट बोले या किसी से पैसे मांग ले तो कहने का मतलब यह है कि उसकी परिस्तित बदली और बदलती परिस्तितियों के अनुसार उसका बेवार भी बदला उसका नजरिया भी बदला आप देखते हो कि हमारे आसपास हमारे जीवन में आप देखते हो कि कोई प्रवित्टी का हो जाता है जो उसका पूर्व नेचर है वो पूरी तरह से बदल जाता है यानि बदलती परिस्तितियों के अनुसार वो बदल गया जैसे पिछली कच्छा में भी हम लोगों ने इस बारे में चर्चा की थी कि बेक्तियों का अलग बेक्तियों के सत्य भी अलग अलग है जैसे कह दिया जाए कि आदर्सवाद में कहा गया है कि सत्य एक है लेकिन प्रियोजनवादी दासिन कहता है कि सत्य एक नहीं है जब हम जब बेक्तियों में इंडिविज्वल डिफरेंस है यानि अलग अलग योगता छमता रुचियों परिस्थितियों के वेक्ति हैं तो उनके लिए सत्य एक कैसे हो सकता है उन सारे वेक्तियों के लिए सत्य अलग अलग हो सकता होगा जैसे अगर कहे दिया जाएक तो धिरुबाई अमानी का सत्य अलग होगा बिल गेट्स का सत्य अलग होगा और एक मजदूर और एक खेतियर का सत्य अलग हो है क्योंकि दोनों की परिस्तियों में जमीन आसमान का अंतर है दूसरी बात ये है कि एक अहिंसक वेक्ति के लिए सत्य अलग है यानि उसको ये है कि मुझे हिंसा नहीं करना है जैसे वो सत्य और अहिंसा के मार्ग पर चलता है ठीक है इसके भी प्रीत एक जो कसाई है जो दिन भर जानवरों को काटता है उसके लिए उसका सत्य है कि मतलब उसको यह है कि मैं जो कारे कर रहा हूं वो गलत नहीं है बलकि इससे मेरे परिवार की जीविका चलती है तो कहने का आसे यह है कि जब लोगों की अलग-अलग परिस्तितिया होते हैं तो उन परिस्तितियों के अनुसार उनके सत्य भी अलग-अलग होते हैं यह मैं नहीं कह रहा है यह प्रियोजन वाद कह रहा है ठीक है ना तो कहने का मतलब यह है कि प्रियोजन वाद क्या कहता है क कि सिच्चह क्या है सिच्फचह क्रिया है मतलब अकर आप कि प्रहुजन वाद कहा रहा है कि सिच्छह समाजिक क्रिया है क्योंकि जब हमने सिच्छा के पढ़े थे तो उसमें हमने पढ़ाता कि बालक अपने जीवन का मैक्जिवन पार्ट अनौप चारिक सिच्छा से प्राप्त करता है और अनौप चारिक सिच्छा प्राप्त कहा करता है अपने समाज में समाज में सबसे पहले परिवार के जो बड़े होते हैं उनके आश्रण को देखता है और उनको उनकी नकल करने का कोशिस करता है यानि करता है तो अगर देखा जाये तो वो सब जगे रही कर रहा है क्या है समाज में क्या करते हैं हम लोग वह करते हैं थैंक acia शीह सी बात है वह समाजी क्रियायओं में भाग लेता है और जी तरह समाजी विखास होता है आप इसको ऐसे समझव कि اगर कोई बच्चा है अगर उस बच्चे को पैदा होने के बाद ही किसी कमरे में बंद कर दिया जाए और कुछ ऐसी वेवस्ता कर दी जाए कि उसको पोसड मिलता रहे यानि वो जीवित रहे यानि उसके खाने पीने की वेवस्ता हो लेकिन वो किसी विक्तिकों ना देखे, ना उससे कोई इंटरेक्शन हो, ना कोई बाहर की दुनिया या लोगों किसी को ना देखे वो, तो आपको क्या लगता है कि वही बच्चा जब कुछ बड़ा हो जाएगा, उसे बाहर अगर उस कमरे से निकाला जाएगा, तो क्या वो क करें चलना है या नेथ करूए कि चलना है क्योंकि उसने सब कुछ सीक्थ कुछ सीखने का उसे उसे नहीं मिलता, सीधी सी बात है कि बालक कैसे करता है, सीखता है, वो अपने से बढ़ों को जो करते हुए देखता है, वही करता है, उसी के नकल करता है, दीरे-दीरे, वही वो सीख जाता है, और इस तरह से दीरे-दीरे, जैसे-जैसे उसके उम्र बढ़ती है, उसके समझ कए आएं वैसे वैसे वो नकल करके सीखता जाता है तो कहने का से यह है कि अगर वह अन्ते ग्रियाएं ना करने का उशे अश्ञग दिए तो उसमें भाशा संस्कृति आचार विचार मूल फरम परहाएं यह सारे जो कुछ भी वह सीखता है खान पान पहना वह जो कुछ भी सीखता है वो कैसे वो सीख पाएगा नहीं सीख पाएगा तो कहने का से यह है कि जैसा समाज कर दर्शन होता है वैसा ही सिच्छा का संप्रत्य होता है यानि दर्शन ही सिच्छा के संप्रत्य को इसपस्ट करता है इसलिए आदर्शवादी दर्शन यह माता है कि सिच्छव करें तो कहने का से हैं कि जैसा दर्शन होता है वैसा ही सिच्छा का संप्रत्य होता है आज की कच्छा में इतना ही अगली कच्छा में हम पढ़ेंगे philosophy and aims of education क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा और फिर upload करने में उसे दिक्कत होती है इसलिए आज की वीडियो में इतना ही अगली वीडियो में हम लोग philosophy and aims of education पढ़ेंगे आपका दिन सोबो दन्यवाद